देखो Java और Python कौन सी बेटर है, ये डिबेट थोड़ी पुरानी हो गई है, लेकिन क्या होता है ना कि ये टाइम टू टाइम इनका रिजल्ट वेरी करता है। कभी Java ज़्यादा नंबर ले जाती है तो कभी Python, है ना। तो एक्चुअली ये होता क्या, ज़्यादातर आप वीडियोस देखेंगे ना तो उसमें साफ ये बोलते हैं कि आप कि Java इस चीज़ के लिए यूज़ होती है और Python इस चीज़ के लिए यूज़ होती है, आप बाकी अपने इंटरेस्ट से देख लो। तो मैं उस टाइप का बंदा हूँ नहीं। मेरा मानना है कि यार देखो, कोडिंग कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें मतलब अच्छा लगता है करना, लेकिन ऐसा कोई चीज़ नहीं कि सब कुछ छोड़ के बंदा कोडिंग करने लग जाए ना। जैसे मेरे को अगर कोई बोले कि यार तेरे को ट्रैवल करना पसंद है कि कोडिंग करना, तो मैं बोलूँगा ट्रैवल करना पसंद है, मैं कोडिंग क्यों करूँगा। कोडिंग मेरा प्रोफेशन है, मैं मुझे पैसे कमाने हैं, उस वजह से मैं कोडिंग करता हूँ। तो इंटरेस्ट तो मेरा ट्रैवलिंग में है। तो मेरे को सीधा सीधे बताओ ना भाई कि कौन सी करूँ। अगर मैं ये सर्च करने आया हूँ कि Python करूँ Java करूँ, तुम मेरे को अलग अलग फीचर्स बता के और ज़्यादा कंफ्यूज कर रहे हो, है ना, कि फिर लास्ट में बोल रहे हो कि यार अपने इंटरेस्ट से कर लो। तो अगर आप इस वीडियो में मेरे साथ बने रहते हैं ना, तो मैं आपको ये सारी चीज़ें बताऊंगा कि Java और Python में क्या बेसिक डिफरेंस है, किस चीज़ के काम के लिए है, और लास्ट में ये पॉइंट मैं आपको बता दूंगा डायरेक्ट कि ना कि क्या करनी चाहिए, कौन सी लैंग्वेज करनी चाहिए। तो आपको ये पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी आप लास्ट तक उस पॉइंट में पहुंच पाएंगे और समझ पाएंगे कि मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्यों आंसर मैंने एग्जैक्ट आपको क्यों दे दिया है, ठीक है ना। उसका रीज़न अपने अपने आप भी आपको समझ में आ जाएगा। और मैं बताऊंगा भी क्यों, क्योंकि मैंने उस पर्टिकुलर लैंग्वेज को ही क्यों बोला है सेलेक्ट करने के लिए ना, आगे सीखने के लिए। अगर आप वो डिपेंड करता है कि आप फ्रेशर हैं उससे भी फ़र्क नहीं पड़ता, या आप आ, किसी और टेक्नोलॉजी में हैं और इन दोनों में से आपको लर्न करने का मौका मिला है, है ना। तो दोनों के अपने अपने काम है, वो सारे मैं बताऊंगा। आप मेरे साथ ये वीडियो में बने रहिए, मैं एक point to point आपको बताऊंगा। चलो स्क्रीन पे चलते हैं। तो मैंने कुछ पॉइंट्स पहले से नोट्स करके नोट करके रखे हुए हैं, इन्हीं के इन्हीं की हेल्प से हम डिसाइड करेंगे कि कौन सी लैंग्वेज ज़्यादा बेटर है दूसरी लैंग्वेज से। दोनों ही पॉपुलर लैंग्वेज है, दोनों के अपने फीचर्स हैं, दोनों के अपनी एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस हैं। एक किसी पॉइंट पे हो सकता है एक लैंग्वेज दूसरे से ज़्यादा सुटेबल हो और दूसरी कम, ठीक है। वो डिपेंड करता है एप्लीकेशंस के ऊपर। हम रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन बनाते हैं दोनों ही, Java से भी Python से भी। बहुत बड़ी बड़ी एप्लीकेशन है, बैंकिंग की हो, health care sector, finance sector, किसी भी सेक्टर में, ठीक है। तो इसी आर्टिकल इस वीडियो में पूरा हम डिफरेंस पता करेंगे, ठीक है। Java क्या है? Java एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language है, ठीक है, जो कि इसका वर्सेटाइल नेचर के लिए जानी जाती है। मतलब मशीन इंडिपेंडेंट है। आप आप किसी मशीन पे कोड लिखिए, फिर आप उसको कोड को कहीं भी किसी मशीन में ले जाकर रन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। इसका रूट जो है वो सी और सी प्लस प्लस है, वहीं से इसके सारे syntax लिए हुए हैं, रिलायबल है और सिक्योर ज़्यादा है। और एप्लीकेशन मतलब अलग अलग डिवाइसेस पे एप्लीकेशन बनाने के लिए हम Java का यूज़ करते हैं, सिक्योरिटी की वजह से भी। और चाहे आपको सुपर कंप्यूटर बनाने हो, स्मार्टफोन्स बनाने हो, उस, उसमें भी आपको Java हम यूज़ करते हैं, चाहे वो सुपर कंप्यूटर हो चाहे स्मार्टफोन्स हो। और अब बात कर लेते हैं इसके की फीचर्स की। पता तो चलिए अब Java होता क्या है। अब की फीचर्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला की फीचर्स तो वही है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। ये वर्ड आपको बार बार सुनने को मिलेगा, ठीक है। अब इससे इसका फ़ायदा क्या होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होने का? इससे हम मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग कर पाते हैं और एक बार कोड लिखा वो यूज़ कर पाते हैं, है ना। एक एप्लीकेशन लिखा उसी कोड को दूसरी एप्लीकेशन में भी यूज़ कर लेते हैं। डेवलपमेंट की इससे क्या होता है कि एफिशिएंट हो जाता है बंदा, डेवलपर जो होता है वो अपना काम जल्दी कर पाता है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। दूसरा फीचर है इसका मशीन इंडिपेंडेंट है। जैसे मैंने बताया आपको कि इतनी इतनी फ्लेक्सिबिलिटी हमें प्रोवाइड करता है कि किसी भी हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन, मतलब आप किसी भी सिस्टम पे आप जाके चलाइए रन हो जाएगा, कोई मॉडिफिकेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती। तीसरा वर्सेटाइल एप्लीकेशंस, मतलब आप इसमें आप सुपर कंप्यूटर बनाओ, चाहे मोबाइल डिवाइसेस बनाओ, लैपटॉप्स के लिए यूज़ करो, डेटा सेंटर्स के लिए यूज़ करो, इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन, आईओटी वगैरह, ये सब बना सकते हैं हम Java में, इस तरह के एप्लीकेशंस। फिर है अगला फीचर रोबस्ट है, सिक्योर। सिक्योर तो है ही, है ना, स्टेबल भी है, सिक्योर भी है, तो कितना भी बड़ा क्रिटिकल सिस्टम हो उसके लिए हम Java यूज़ करते हैं। एडेप्टेबल है, ये बहुत सही बात बोला। जैसे आजकल मशीन learning चल रही है, आईओटी है, वो जितनी भी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज आई हैं या आ रही हैं उन सबके साथ ईजिली एडेप्टेबल हो जाएगा, इंटीग्रेट हो जाएगा। मतलब ना कोई भी नई टेक्नोलॉजी आएगी वो Java के साथ Java के साथ इंटीग्रेट करने का scope ज़रूर रखती है, क्योंकि Java वर्ल्ड वाइड होने वाली सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली बड़ी कंपनियों में होने वाली एक लैंग्वेज है। फिर नेक्स्ट फीचर है प्राइमरी मोबाइल डेवलपमेंट लैंग्वेज। अब जो मोबाइल एप्लीकेशन बनती है एंड्रॉयड वगैरह ना, ये सब Java पे ज़्यादातर, मतलब नेटिव जो एप्लीकेशन बनती हैं वो Java पे ही बनती हैं। एंड्रॉयड का हम जानते हैं, एंड्रॉयड लैंग्वेज होती है मतलब मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए। तो ये भी एक इसका बहुत सही सा फीचर है। अब जो, जो हमने पॉइंट्स बताए हैं वो लगभग मैंने फीचर्स भी हैं, उसके एडवांटेज भी है, लेकिन फिर भी हम एक एडवांटेज पे कुछ और भी एडवांटेज हैं जिस पे हम नज़र डालना चाहिए हम लोगों को। क्या है, एक तो ये मल्टी टास्क करना Java में बहुत ईजी होता है, ठीक है। एक ही प्रोग्राम आप कई सारे टास्क को परफॉर्म करने के लिए यूज़ कर सकते हो उसी प्रोग्राम को, जो मल्टी थ्रेडिंग भी मल्टी थ्रेडिंग भी यूज़ बोलते हैं प्रोग्राम में ना, मल्टी थ्रेडेड प्रोग्रामिंग बोलते हैं Java को। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है ही, क्योंकि आप किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम पे लिखो और दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम पे आप उसको रन कर लो, कोई दिक्कत नहीं आती। कंपाइल्ड लैंग्वेज है, सबसे मेन फीचर इसका कंपाइल्ड लैंग्वेज है। पहले ही कोड को रन करने से पहले ही आपको सारे सारे वो एरर दूर करवा देगा, कोई भी किसी भी प्रकार का syntax एरर हो वो सारी पहले से ही आपके ख़त्म करवा देगा, रन टाइम पे कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, जिससे चांस एरर फट कोड फटने के एरर चांस बहुत कम हो जाते हैं। अब एडवांटेजेस हैं तो भाई कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, ठीक है। अब डिसएडवांटेज क्या है, अगर आपने जैसे हम जानते हैं कि सी सी प्लस प्लस इसका रूट है, syntax वहीं लिया गया, तो आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा syntax. कंपाइलेशन के टाइम पे आपको बड़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि इतने सारे एरर आते हैं अगर आपने syntax फॉलो नहीं किए।
और थोड़ा डिफिकल्ट है एडेप्ट करना, है ना। अगर अगर आपका इसमें गार्बेज कलेक्टर कॉन्सेप्ट होता है, अगर गार्बेज कलेक्टर के ऑपरेट करता है तो एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस को अल्टर कर सकता है ना, इन्फ्लुएंस कर सकता है किसी वे में। अब बात करिए, तो मेन मेन चीज़ें होगी ना Java की। अब मैं प्रोग्रामिंग तो पढ़ा नहीं रहा हूँ, बस मैं फीचर्स बता रहा हूँ आपको ना, एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है। अब Python, Python क्या है, ये भी भैया एक हाई लेवल की ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है जो कि Java भी थी, लेकिन इसमें ये बहुत सिंप्लिसिटी और रीडेबिलिटी के लिए जानी जाती है, जैसे कि इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ रहे हो आप, ठीक है। अब ये जो है Java कंपाइल वाली थी ये लैंग्वेज, ये इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। अब इसमें ये डायनेमिक है, इसमें जो सिमेंटिक होते हैं वो डायनेमिक होते हैं, फ्लेक्सिबल है, ईजी टू यूज़ है डेवलपर में, इसीलिए ये जो है पॉपुलर है। सिंपल syntax है, पावरफुल डेटा स्ट्रक्चर है, इसी वजह से ये Java से थोड़े ज़्यादा फील्ड्स में लीड कर रही है, ठीक है। स्पेशली डाटा डेटा साइंस में, डेटा साइंस में Java में यूज़ कर सकते हैं, Java को यूज़ कर सकते हैं डेटा साइंस में, लेकिन सब प्रेफर करते हैं Python को, क्योंकि Python में बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं जो कि डेटा साइंस को सपोर्ट करती हैं। की फीचर्स क्या क्या हैं इसके Python के? हाई लेवल एंड रीडेबल। वो बताया मैंने, इसका syntax इतना सिंपल है कि आप क्लियरली किसी और के कोड को पढ़ सकते हैं, अपना खुद का भी। मैं मेरे साथ तो हमेशा ऐसा होता है कि मैं अगर अपना खुद का कोड एक महीने बाद देख लूँ तो मैं भूल जाता हूँ क्या लिखा था, समझना पड़ता है, आधा घंटा लगता है। तो इसमें ये आपको एडवांटेज है कि आपका syntax बहुत ही ईजी होता है, सिंपल होता है। मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो जाती है ना, कि आप मान लो अगर आपको आप चले गए job छोड़ के, कोई नया बंदा आएगा तो उसको पढ़ने में ईजी रहेगी, वो मेंटेन कर पाएगा उस कोड को। मेंटेन करने के लिए एक फ्रेशर को या कम एक्सपीरियंस बंदे को भी लगा सकते हैं, आपने एप्लीकेशन डेवलप कर ली तो आप ज़रूरत नहीं है एक बड़ा महंगा रिसोर्स इसको मेंटेन करने के लिए लगाया जाए, तो ईजी है इसलिए। अब इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है इसका अगला फीचर है ना। अब इसका मतलब क्या हुआ, पहले code compile execute execution run time पे ही होता है, मतलब जब आप रन करोगे ना एप्लीकेशन को तभी कंपाइल होगा, तभी एग्जीक्यूशन होगा। ये भी उसमें आ, मेरे हिसाब से ये पॉजिटिव पॉइंट भी है as well as negative point भी है। डायनेमिक टाइपिंग और बाइंडिंग, ठीक है। अब अब इसमें आपको ना जैसे वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो एक्सप्लिसिटली आपको डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है, जिससे और क्या होता है कि हमारा कोड जो है हम जल्दी लिख पाते हैं, लेकिन वहाँ Java में ऐसा नहीं होता। और इंडेंटेशन रूल इसमें बहुत सख्त है। अगर आपने इंडेंटेशन जो आप अगर कोडिंग कर रहे हैं तो पता होगा एक लाइन के बाद दूसरी लाइन में कितने स्पेस के बाद जाना ये ये आपको कंफर्म होना चाहिए। आ, सही लिखोगे तो ही इससे रीडेबिलिटी भी बढ़ती है और आ, ये इसका रूल भी है, ठीक है। अब अब इसमें डेटा स्ट्रक्चर भी बिल्ट इन होता है ना, मस्त चीज़। डायनेमिक टाइपिंग है, बाइंडिंग है, है ना, और डेटा स्ट्रक्चर वही मैंने बताया आपको, जो कि डायनेमिक टाइपिंग और जो बाइंडिंग था वही बिल्ट इन डेटा स्ट्रक्चर है, उसका मतलब वही है। डेवलपमेंट टाइम उसमें भी कम हो जाएगा। अब कंपाइलेशन फ़ेज़, अब इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है तो कंपाइलेशन फ़ेज़ होता ही नहीं इसके अंदर, वो रन टाइम पे ही होता है। इस वजह से क्या कर पाते हैं हम कि एडिटिंग और डीबगिंग डीबगिंग इसकी फास्ट हो जाती है।
और डेटा साइंस के साथ लास्ट का जो फीचर है इसका ईजिली इंटीग्रेट हो जाता है डेटा साइंस के साथ, क्योंकि डेटा साइंस में कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस होती है ना, डेटा विजुअलाइजेशन होता है और मशीन learning एल्गो हमें बनानी पड़ती हैं। तो एक तो डेटा साइंस के साथ इंटीग्रेट करने के लिए बहुत सारी लाइब्रेरी हैं इसके अंदर, और लिखना भी आसान होता है कोड क्योंकि सिंपल है, syntax सिंपल है। तो एडवांटेज क्या है, ये एडवांटेज सारी मैंने आपको बताई है, है ना, जैसे सिंपल syntax हो गया और ईजी टू लर्न हो गया, ठीक है, और स्केलेबिलिटी फास्टर होती है इसमें। और डिसएडवांटेज क्या है, Java में जो होता है ना, और डिस्क स्पेस, डिस्क स्पेस बहुत कम लगता है, लेकिन Python में जब हम कोड करते हैं, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं ना, तो डिस्क स्पेस काफ़ी लेता है। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है, ठीक है। आ, क्योंकि ये सिर्फ मैंने बोला था ना कि जो ये रन इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट भी है, नेगेटिव पॉइंट भी है। पॉजिटिव इसलिए है क्योंकि इसमें भैया डीबगिंग आसान हो जाती है, लेकिन नेगेटिव क्यों है, क्योंकि अगर आपको बहुत ध्यान से कोड करना पड़ता है, क्योंकि रन टाइम पे आपका कोड कंपाइल हो रहा है, एग्जीक्यूट हो रहा है, तो कोड फटने का डर रहता है, तो ये नेगेटिव पॉइंट भी हो गया। तो इसलिए आपको अपने पर कोड की परफॉर्मेंस बग वगैरह चेक करते रहने पड़ेंगे, ठीक है। ये दोनों पॉइंट भी कवर हो गए। अब आगे कंपेयर करते हैं Python को और Java को मेन मेन पॉइंट्स में, ठीक है। परफॉर्मेंस वाइज अब भैया Java में, Java जो है स्टैटिकली टाइप्ड है और डेटा टाइप्स होते हैं, कोड लिखने से पहले डेटा टाइप्स डिक्लेयर करने पड़ते हैं और फास्टर एग्जीक्यूशन होता है। ये इसका परफॉर्मेंस का पॉइंट हो गया Java का। लेकिन Python इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, compiled executed line by line, एक एक लाइन के साथ, क्योंकि ये कंपाइल भी तभी होती है और एग्जीक्यूट भी तभी होती है, तो ये थोड़ा स्लोअर है परफॉर्मेंस में Java से। तो यहाँ पे बाजी मारती है Java. लीगेसी, अब ये जो है ना, अगर हम इसमें नए कोड को ओल्ड कोड को इंटीग्रेट करें तो इजी रहता है, लेकिन कोड लंबा हो जाता है ना तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, है ना। अब Python में क्या फ़ायदा है इसका, उसको अपडेट करना ईजी रहता है, कोड कम होता है और कोड कम होने की वजह से एडेप्टेबल ज़्यादा हो जाता है और स्केलेबल ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे Python ने बाजी मार दी। अब थर्ड पैरामीटर है कोड। अब ये से बताया कि ये स्टैटिक टाइप है Java में, वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है, तो उसी वजह से लॉन्गर कोड होता है। अब Python में डायनामिक टाइप होते हैं, ज़रूरत नहीं है डिक्लेयर करने की, शॉर्ट शॉर्टर कोड होते हैं, ईजी टू अंडरस्टैंड। तो यहाँ पर भी Python ने बाजी मार ली है। डेटाबेस, भाई Java का डेटाबेस कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और आ, Python की एक्सेस लेयर जो है ना, डेटाबेस एक्सेस लेयर, वो थोड़ी वीक है, तो एंटरप्राइजेज में इतना यूज़ नहीं होती, वहाँ पे Java में ही कनेक्टिविटी ज़्यादा यूज़ होती है डेटाबेस के साथ, तो यहाँ पे Java ने बाजी मार ली है। स्टेबिलिटी की बात करें, more suitable to to strict syntactical rule and compile time check. अब क्योंकि इसके syntax इतने खतर, रूल्स इतने टफ हैं और कंपाइलेशन टाइम पे चेक हो जाता है, तो उसके लिए स्टेबल भी है। लेकिन Python में सब चेक नहीं होता, वो तो इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, तो इसमें बग आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं रन टाइम पे। तो स्टेबिलिटी के मामले में Java ने बाजी मारी है। syntax के मामले में Python बाजी मारता है, क्योंकि उसमें सेमी कॉलन की ज़रूरत नहीं होती, करली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं होती, है ना। सिर्फ एक, एक आपको अलाइनमेंट वगैरह का ध्यान रखना पड़ता है। और कॉस्ट की बात करें, पर्सनल यूज़ के लिए फ्री है Java, लेकिन कमर्शियल लाइसेंस की भी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर लेटेस्ट वर्जन आप यूज़ कर रहे हैं ना और कमर्शियली यूज़ कर रहे हैं Java का लेटेस्ट वर्जन में आपको पैसे देने पड़ेंगे, लेकिन Python दोनों टाइम पे फ्री है। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की अगर बात करें, और Java को वेब एप्लीकेशन या मोबाइल ऐप डेवलपमेंट के लिए ज़्यादा यूज़ करते हैं, और बैंक में यूज़ होने होने वाली सबसे कॉमन लैंग्वेज है, चाहे वो इंडिया के बैंक हो या वर्ल्ड वाइड कहीं के भी बैंक हो। Python को मशीन learning में ज़्यादा यूज़ करते हैं हम लोग, बिग डेटा या साइंटिफिक कंप्यूटिंग के लिए, तो इसमें बराबर बराबर पॉइंट दे सकते हैं हम लोग। वेब डेवलपमेंट अगर करना हो, अगर डेटाबेस आपका बड़ा है तो आप Java पे जाइए, क्योंकि Python डेटाबेस बड़ा डेटाबेस के लिए इतना एफिशिएंट नहीं है। मोबाइल ऐप डेवलपमेंट की बात करें तो भी मोबाइल Java ही बाजी मारेगा, है ना, Python में मोबाइल डेवलपमेंट नहीं होता है। मशीन learning की बात करें तो फिर आपका Python बाजी मारता है, ठीक है, क्योंकि Python के पास बहुत सारी टूल्स हैं, लाइब्रेरीज हैं डेटा के प्रोसेसिंग के लिए, ठीक है। लेकिन Java भी उतना नहीं है, Java भी यूज़ होता है लेकिन उतना ही, क्योंकि Java को एंटरप्राइजेज एप्लीकेशंस में ज़्यादा यूज़ करते हैं। नेटवर्क सिक्योरिटी की बात करें तो भाई अब बैंक में यूज़ हो रहा है Java, तो इसका मतलब इसका नेटवर्क की सिक्योरिटी बहुत ज़बरदस्त है। Advance authentication and access control होता है Java में। और Python की बात करें तो वो मुझे और वो भी कम नहीं है, और क्योंकि वो भी नेटवर्क स्केलेबल नेटवर्क सिक्योरिटी के लिए यूज़ करते हैं उसको भी। अगर हमें मालवेयर एनालिसिस करना है तो भी हम Python ही यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं हमारे मतलब की, पैसा कौन ज़्यादा देता है, Java या Python? तो भाई देखो दोनों की एडवांटेज डिसएडवांटेज है, मैंने बता दी। अब क्योंकि कंपनीज जो है machine learning, data science, cyber security की तरफ मूव कर रही हैं धीरे धीरे, सबको ही जाना पड़ रहा है। बहुत एक दो परसेंट कंपनियाँ तो जा चुकी हैं, लेकिन अभी सब जा रही है धीरे धीरे, तो इसलिए Python वालों को ज़्यादा पैसा मिलता है Java के कंपेयर में, थोड़ा थोड़ा ज़्यादा, ठीक है। बाकी ये ज्योग्राफी पे डिपेंड करता है आपकी कहाँ पे हैं आप, कौन से लोकेशन पे हैं, इंडिया में बाहर है, आपके स्किल्स पे डिपेंड करता है, आपके एक्सपीरियंस पे, और आप कौन सी कंपनी में काम कर रहे हैं। अगर मोटा मोटा अगर बात करें ना इंडीड डॉट कॉम की, तो उनका एक समरी थी कि Python वाले लगभग पचास हज़ार रुपये एक्स्ट्रा कमाते हैं एवरेज salary ज़्यादा होती है पचास हज़ार लगभग Java वालों से, Python वालों की। अब डिपेंड करता है कि तुम्हें Java सीखनी चाहिए कि Python, ठीक है। अब नॉर्मल अगर कोई होगा तो आपको क्या बोलेगा कि आप पहले ये देखो कि आप कोई लैंग्वेज सीखना क्यों चाह रहे हो, आपका एम क्या है करियर बनाने में, कंप्यूटर साइंस में या इंजीनियरिंग में, और ठीक है। बट अगर आप सिर्फ वेब डेवलपमेंट या मोबाइल ऐप के लिए जा रहे हैं तो आप Java सीखिए, और अगर आपने Java सीख ली तो बाकी लैंग्वेज सीखना ये आसान हो जाएगा। ये आपको जनरली सभी वीडियोस में बोला जाएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा आपको क्या सीखना चाहिए और उसका रीज़न भी दूंगा, ठीक है। अब अब क्वेश्चन आता है कि बेटर है Java या Python। अब देखो Java बहुत वाइडली यूज़ होती है वेब डेवलपमेंट में, बिग डेटा में, क्लाउड कंप्यूटिंग में, एंड्रॉयड एप्लीकेशन में। और Python जो है बैक एंड मोस्टली एपीआईज वगैरह में यूज़ होती है एप्लीकेशन डेवलपमेंट में और डेटा साइंस मशीन learning में। तो बेटर कौन सी है ये मैं तभी बताऊंगा जब मैं सेल बताऊंगा कि आपको करनी कौन सी है। कौन सी हार्ड है, Java हार्ड है कि Python? Java ऑब्वियसली हार्ड है, ठीक है। और सीखने के लिए कितने दिन लगेंगे, और सीखने में कितने दिन लगेंगे, ठीक है। अब सीखने की अगर बात करें तो अगर कोई बिगनर लेवल से स्टार्ट करे ना तो Java को सीखने में छः से अठारह महीने लग सकते हैं। तो एवरेज हो गया नौ महीने, समझ लो कि नौ महीने लगेंगे, ठीक है। अगर कोई पहले से ही programming language से थोड़ा फैमिलियर है तो उसको तीन महीने के आसपास लगता है, बाकी अलग अलग सब पे डिपेंड करता है। और Python का तो इतना ही है, अगर आप शुरू से भी सीख रहे हैं तो तीन से छः महीने के टाइम लग जाएंगे, अगर बिगनर लेवल पर भी हैं तब भी। अब सीखना क्या है तुम्हें, ठीक है। मैं जो मेरा एक्सपीरियंस है तो मैं सीधा कट टू पॉइंट आके बोलता हूँ तो आपको Python सीखना चाहिए। Python की salary बहुत अच्छी मिल रही है आपसे टाइम पे। एक आप Python बैक एंड पे सीख लो, फ्रंट एंड में कोई एंगुलर या रिएक्ट सीख लो, आपके बल्ले ही बल्ले हैं। और क्लाउड कंप्यूटिंग में ए डब्ल्यू सीख लो। अब Java से बेटर क्यों है Python? क्योंकि एक तो जल्दी आप सीख जाओगे, आपको कोई Java से प्यार तो है नहीं ना, जल्दी सीखो जल्दी पैसे कमाओ भाई। जब तक आप Java सीख रहे होंगे तब तक आपकी job लग चुकी है और पैसे भी कमा चुके होंगे। और ऐसा नहीं है कि Java में सीखने के बाद आपको बहुत ज़्यादा पैसे मिलने वाला है, पैसा भी आपको Python में मिलने वाला है। आपके पास Python सीखने के बाद आपके पास बहुत सारे रास्ते खुल जाएंगे। एक तो आप कोडिंग करते रह सकते हैं, ठीक है, और आप फ्रंट एंड पे एंगुलर भी सीख लो। और अब Java जैसे बोलते हैं ना, Java की वेब एप्लीकेशन के लिए यूज़ होता है, मोबाइल एप्लीकेशन के। अब आज के टाइम पे मोबाइल एप्लीकेशन बन रही है नेटिव के साथ साथ हाइब्रिड प्लस में एपीआई के लिए यूज़ हो रहा है Java. वेब एप्लीकेशन भी Java एपीआई के लिए यूज़ हो रहा है, तो एपीआई के लिए आप Python भी यूज़ कर सकते हो। और साथ में एडवांटेज मिलेगी आपको, आप डेटा साइंस मशीन learning में भी जा सकते हो, वहाँ पे आपको अनलिमिटेड पैसा मिलता है। आपके इंटरेस्ट के ऊपर बात है। आप क्यों कॉम्प्लिकेट, आप छोटे से हेलो प्रोग्राम को लिखने में आप क्यों अपना टाइम वेस्ट करोगे? कॉम्प्लिकेटेड क्यों? आप आप सीखने लगे, आपको समझ नहीं आया तो आपका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा कोडिंग में। आप Python सीखो, पैसा भी अच्छा है और जल्दी भी सीख जाओगे। मेरा तो ये कहना है, और मैं आपको कंफ्यूज नहीं करूँगा, सीधा सीधा बोलूँगा Python ही सीखो।
अगर आपको कन्फ्यूज़न है तो आप कन्फ्यूज़न दूर करो, और अगर क्योंकि मेरे को दस से ग्यारह साल का एक्सपीरियंस हो गया इंडस्ट्री में, तो इसलिए मैं आपको बता सकता हूँ कि आपको डायरेक्ट Python के लिए जाना चाहिए। अगर अगर इंटरेस्ट है पहले से Java में या Python में तो फिर तो आपको ये वीडियो देखनी नहीं चाहिए थी, और अगर आपने देख ली है तो आप जरूर हो सकता है आपको थोड़ी नॉलेज मिली हो, और फिर भी कन्फ्यूजन है तो मैं आपको डायरेक्ट बोल रहा हूँ आपको Python सीखनी चाहिए। Python Python Python, बाकी सबको सोच सोचना बंद करो, छोड़ो और Python पे सीखने पे लग जाओ, ये मेरा कहना है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.